हेलो बच्चों, आज की क्लास है हिंदी की और हिंदी में आज हम जानने वाले हैं बुलबुल के बारे में। और ये जो बुलबुल चैप्टर है ये NCERT के Class 2 में चैप्टर 9 है और इसमें हम चैप्टर को पढ़ेंगे, मतलब इस पूरे लेसन को पढ़ेंगे, इसके सॉल्यूशंस निकालेंगे, इसमें विलोम शब्द करेंगे, इसमें तुकांत करेंगे और साथ ही साथ इसका पूरा question answer भी साथ में करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना डिले किए हुए इस क्लास को। तो रीड करती हूँ सबसे पहले और आपको रीडिंग करते करते और चीज़ें भी बताती जाऊँगी। क्या तुमने कभी बुलबुल देखी है? Question mark. तो यहाँ पर आपको आंसर देना, हाँ आपने बुलबुल देखी है या नहीं आपने बुलबुल नहीं देखी है। बुलबुल को पहचानने का एक सरल तरीका है। बुलबुल को पहचानने का क्या तरीका है इसमें पहले बताया गया है। तो पहले आप सरल को गोला लगा लीजिए, क्योंकि सरल का यहाँ पे आपको विपरीत शब्द पता होना चाहिए और समानार्थक शब्द पता होना चाहिए। सरल मतलब होता है आसान, तो सरल का समान शब्द क्या हुआ? आसान। और सरल का विपरीत होता है, विलोम शब्द होता है कठिन। तो यहाँ पे सरल के आगे यहाँ पर आप जाकर के कठिन लिख लीजिए, क्योंकि किसी भी चैप्टर से ये पूछे जाते हैं विपरीत शब्द। तो सरल का हो गया कठिन। यदि तुम्हें कोई चिड़िया तेज आवाज में बोलती हुई मिले तो उसकी पूंछ को देखो। तो अगर आपको कोई चिड़िया की आवाज़ तेज सुनाई पड़ रही है तो उसको आपको क्या देखना है? उसकी पूंछ को देखना है। यदि पूंछ के नीचे वाली जगह लाल हो तो समझो कि वह चिड़िया बुलबुल है। तो आपने क्या, आप चिड़िया बुलबुल को कैसे पहचानेंगे? तो बुलबुल की आवाज़ तेज और पूंछ लाल होती है, बुलबुल की पहचान है। अगर आपको चैप्टर से क्वेश्चन आता है कि आप बुलबुल को कैसे पहचानेंगे, तो बुलबुल की तेज आवाज़ और उसके लाल पूंछ के रंग से हम बुलबुल को पहचानेंगे, ये आप लिखिएगा। अब बुलबुल के बाकी चीज़ों के बारे में जानते हैं। जब वह उड़े तो पूंछ का सिरा भी ध्यान से देखना। बुलबुल के पूंछ के सिरे का रंग सफ़ेद होता है, उसका बाकी शरीर भूरा होता है और सिर का रंग काला होता है। तो आपको यहाँ पर लिखना है पूंछ सफ़ेद और लाल, सिर काला, शरीर भूरा। ये मैचिंग में आ सकता है, मिलान करने के लिए आ सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे अपोजिट विपरीत शब्द, सफ़ेद का उल्टा क्या होता है? काला होता है। बुलबुल ऊंची आवाज़ में बोलती है, ये फिलिंग the blank में आ सकता है। बुलबुल डैश आवाज़ में बोलती है, नीची आवाज़, ऊंची आवाज़, मीठी आवाज़। तो आपको क्या लिखना है? बुलबुल ऊंची आवाज़ में बोलती है। और ऊंचे को सर्कल लगा लीजिए, क्योंकि यहाँ आपको इसका विपरीत शब्द भी तैयार होना चाहिए। ऊंचे का उल्टा होता है नीचा। बुलबुल को हम लोगों से कोई डर नहीं लगता है। तो कौन सी चिड़िया है जिसे हमें डर नहीं लगता, हमसे डर नहीं लगता है? वो है बुलबुल। और यहाँ डर को सर्कल लगाइए, क्योंकि डर क्या उल्टा होता है? हिम्मत।
इसके बाद तुम्हें शायद एक बुलबुल ऐसी भी मिले जिसके सिर पर काले रंग की कलगी हो, उसे सिपाही बुलबुल कहते हैं। इसमें दो क्वेश्चन बन सकते हैं। एक तो सिपाही बुलबुल को आप कैसे पहचानेंगे या सिपाही बुलबुल किसे कहते हैं। ऐसी बुलबुल जिसके सिर के कलगी काले रंग की हो उसे सिपाही बुलबुल कहते हैं। और दूसरा फिलिंग the blank में आ सकता है, रिक्त स्थान भरें कि सिपाही बुलबुल के सिर के कलगी का रंग डैश होता है और आपको लिखना होगा काले रंग का होता है। ठीक है, आपको ऑप्शन दिया जा सकता है भूरा, काला, सफ़ेद, तो आपको क्या भरना है, काले रंग की कलगी होती है। इसके बाद आगे, बुलबुल पीपल या बरगद के पेड़ पर कीड़े ढूंढ के खाती है, यानी बुलबुल का मुख्य खाना क्या होता है, कीड़ा होता है। वो हमारी तरह सब्जी और फल भी खाती है। अमरूद के बगीचे या मटर के खेत पर बुलबुल काफ़ी ज़ोर से हमला करती है। तो यहाँ सवाल पूछा जाएगा बुलबुल क्या खाती है, तो आपको लिखना है बुलबुल कीड़े, सब्जी और फल खाती है। और यहाँ पर घोला लगाना है आपको जोर, जोर का उल्टा होता है धीरे, विपरीत शब्द होता है जोर का धीरे। वह अपना घोंसला सूखी हुई घास और छोटे पौधों की पतली जड़ों से बुनती है। घोंसला अंदर से एक सुंदर कटोरे जैसा दिखता है। तो अगर सवाल पूछा जाएगा कि बुलबुल का घोंसला कैसा होता है, तो आप अपनी भाषा में लिखिएगा बुलबुल का घोंसला सूखी घास और जड़ों से बना हुआ सुंदर कटोरे जैसा होता है। क्या लिखिएगा? बुलबुल का घोंसला सूखी घास जड़ों से बना हुआ सुंदर कटोरे जैसा होता है। यहाँ एक अपोजिट वर्ड है, विपरीत शब्द, अंदर, अंदर का बाहर, पतला, पतला का मोटा, छोटा, छोटा का होगा बड़ा, अपना, अपना का होगा पराया। इसके बाद बुलबुल एक बार में 2 या 3 अंडे देती है। उसके अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। तुम उन्हें ध्यान से देखो तो तुम्हें उन पर कुछ लाल, कुछ भूरी, कुछ बैंगनी बिंदी दिखाई देगी। यहाँ आपको काम क्या करना है, बुलबुल के अंडे को ड्रॉ करना है, उसको कलर करना है किस रंग से, गुलाबी रंग से भरना है और उस पर डॉट देने हैं आपको बैंगनी, भूरा और लाल रंग का। इससे आपको ये बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। और अगर प्रश्न पूछेगा कि बुलबुल के अंडा कैसा दिखता है तो आप क्या लिखेंगे, बुलबुल का अंडा गुलाबी रंग का, बैंगनी, भूरे और लाल बिंदियों के साथ बना हुआ दिखता है। ठीक है, तो हर पैराग्राफ से एक एक क्वेश्चन भी बनते हैं, हर पैराग्राफ से विपरीत शब्द बनते हैं, हर पैराग्राफ से आपके समानांतर शब्द या तुकांत बनते हैं। तो इस तरह से आपको खुद ही इसमें से निकालना होता है। अब हम इसका प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। तो सबसे पहले इनमें से कौन बुलबुल है, उनके चित्र को गोला लगाएं। तो आपको पहचानना है लाल पूंछ, भूरा शरीर, तो ये क्या है, बुलबुल है। फिर सवाल पूछा गया आपने बुलबुल को कैसे पहचाना, तो आपने पहचाना बुलबुल के नीचे वाली जगह लाल रंग और उसके शरीर का रंग भूरा रंग देख के आपने बुलबुल को पहचाना।
सिपाही बुलबुल के सिर पे काले रंग की कलगी होती है। ऐसे कुछ पक्षियों के नाम बताएं जिनके सिर पर कलगी होती है। तो यहाँ पे फोटो भी दी हुई है, तस्वीर दी हुई है। ये है मुर्गा, मुर्गे की कलगी होती है लाल, और ये है मोर, मोर की कलगी होती है नीली। तो आपको यहाँ पे मुर्गा लाल, मोर नीला लिखना है। इसके बाद कलगी वाले बुलबुल को सिपाही बुलबुल क्यों कहते हैं? क्योंकि सभी बुलबुल की कलगी नहीं होती, जिस बुलबुल की कलगी होती है उसे हम सिपाही बुलबुल कहते हैं। पाठ में बुलबुल के बारे में बहुत सारी बातें बताई गई हैं, आपको उनमें से कुछ चीज़ें लिखनी है। तो सबसे पहले आपको बुलबुल पे एक पूरा निबंध लिखना आना चाहिए। सबसे पहले आप लिखेंगे बुलबुल एक पक्षी है। दूसरा, बुलबुल की आवाज़ तेज होती है। तीसरा, आप लिखिएगा कि बुलबुल का शरीर का रंग भूरा, पूंछ लाल और सिर का रंग काला होता है। चौथा, आप लिखिएगा कि बुलबुल को इंसानों से डर नहीं लगता है। पांचवा, आप लिखिएगा बुलबुल कीड़े खाना पसंद करती है। छठा, आप लिखिएगा कि बुलबुल का घोंसला सूखी घास का बना होता है। सातवां, आप लिखिएगा कि बुलबुल एक दिन में एक बार में 3 अंडे देती है। आठवां लिखिएगा बुलबुल के अंडे का रंग गुलाबी रंग का होता है। काली कलगी वाली बुलबुल को सिपाही बुलबुल कहते हैं, नौवां। और 10वां में लिखिएगा मैंने बुलबुल चिड़िया देखी है या मुझे बुलबुल चिड़िया पसंद है। इस तरह से आप बुलबुल पे 10 लाइन का निबंध लिख सकते हैं। बुलबुल अपना घर घास और जड़ों से बनाती है। आपका घर किन चीज़ों से बना होता है? तो आप बताइएगा आपका घर ईंट सीमेंट से बना होता है। बुलबुल क्या खाना पसंद करती है? बुलबुल कीड़े, फल और सब्जी खाना पसंद करती है। आप क्या खाना पसंद करते हैं? आपको लिखना मुझे फल और सब्जी खाना पसंद है या जो भी आपको पसंद है। बुलबुल ऊंची आवाज़ में बोलती है। कौन कौन ऊंची आवाज़ में बोलता है और कब? तो शिक्षक ऊंची आवाज़ में बोलते हैं पढ़ाते वक्त। मुर्गा ऊंची आवाज़ में बोलता है सुबह के वक्त। ऐसे आपको सोचना है कौन कौन बोलता है और कब तेज आवाज़ में बोलता है, ये आपको फिलिंग the blank करना है। इसके बाद मैं काली हूँ मीठा गाना गाती हूँ, ये एक पहेली है, इसका सॉल्यूशन है कोयल। मैं हरा हूँ लाल मेरी चोंच है हरी मिर्च खाता हूँ, वो होता है तोता। सूप जैसे कान हैं, मोटे मोटे पाँव हैं, लंबे लंबे दांत हैं, आप इमेजिन करिए, ये होता है हाथी। सिर पर ताज है, दुम पर पैसा है, बादल देख के नाचता हूँ, मोर। घरों में आता हूँ, सारी चीज़ें कुतर जाता हूँ। कौन आता है घर के अंदर सामान कुतरने? चूहा। इसके बाद ये आएगा आपको सेक्शन वाइज बताना है, जैसे बुलबुल, तोता, चिड़िया, कबूतर क्या है? पक्षी है। गोभी, आलू, भिंडी क्या है? सब्जी है। संतरा, केला, सेब क्या है? फल है। गाय, हाथी, कुत्ता क्या है? जानवर है। मूंग, चना, अरहर क्या है? एक अनाज है। तो इस तरह से ये वाला चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया बुलबुल। तो इसको आपको कंप्लीट करना है इसी तरह से, और इसकी Worksheet मैं आपसे शेयर करूँगी, उसके बाद आपको ये Worksheet सॉल्व करनी है। NCERT की सारी क्लासेस मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे है, एक वो प्लेलिस्ट मैं शेयर कर रही हूँ, आप चाहें तो उसको पूरी देख सकते हैं।